आप सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन डॉक्टर काजल की तरफ से एक आदेश हुआ है और वह आदेश कोविड 19 महामारी के दौरान जब हमारे विद्यालय बंद थे तो उस दौरान जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत खाद्य वितरण बच्चों को किया गया था, खाद्य सुरक्षा भत्ता जो दिया गया था, उस संदर्भ में ये आदेश है। आइए हम बहुत ही कम समय में ये जान लेते हैं कि इस आदेश की मूल बातें क्या है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये रहा वो आदेश जिस आदेश की हम बात कर रहे थे। आप देख सकते हैं प्रेषक डॉक्टर काजल, विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन, सेवा में समस्त जिलाधिकारी उत्तर प्रदेश। अगर हम विषय की बात कर लें दोस्तों, तो कोविड 19 महामारी के कारण वित्तीय वर्ष 2020-21 में विद्यालय बंद होने की दशा में खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत खाद्य सुरक्षा भत्ता उपलब्ध कराए जाने के संबंध में ये आदेश दिया गया। अगर हम दिनांक की बात करें तो 27 मार्च 2021 का ये डेट यहाँ पे दिख रहा है। दोस्तों, यहाँ नीचे की तरफ नीचे की पंक्तियों में जो भी दिया गया है ये वही चीज़ है जो इसके पूर्व में दिया गया था, आपने जाना है और इसी के अकॉर्डिंग आपने खाद्यान्न वितरण किया भी है। तो ऐसे में दोस्तों आपका समय जाया नहीं करेंगे, इसको पढ़ के अगर आप पढ़ना चाहें तो वीडियो को पॉज करके और इसे पढ़ सकते हैं। दोस्तों चलिए, जो मूल बातें आपको जाननी है वो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। जो तीसरा बिंदु है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है जिसे आपको निश्चित रूप से जानना चाहिए। अतः उपयुक्त के संबंध में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि कोविड 19 महामारी के कारण विद्यालय बंद होने की स्थिति में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत मध्याह्न भोजन योजना से आच्छादित विद्यालयों के समस्त नामांकित छात्रों को खाद्य सुरक्षा भत्ता के अंतर्गत उच्च प्राथमिक स्तर के छात्रों को दिनांक 1 सितंबर 2020 से 9 फरवरी 2021 तक कुल 124 विद्यालय दिवस रविवार एवं सार्वजनिक अवकाश को छोड़कर हेतु खाद्यान्न अट्ठारह दशमलव छः शून्य शून्य किलोग्राम, जिसमें चावल है बारह दशमलव चार शून्य शून्य किलोग्राम और गेहूं है छः दशमलव दो शून्य शून्य किलोग्राम एवं परिवर्तन लागत की धनराशि जो है वो है नौ सौ तेईस रुपये प्रति छात्र तथा प्राथमिक स्तर के छात्रों को दिनांक 1 सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2021 तक कुल 138 विद्यालय दिवस रविवार एवं सार्वजनिक अवकाश को छोड़कर हेतु खाद्यान्न तेरह दशमलव आठ शून्य शून्य किलोग्राम, जिसमें चावल है नौ दशमलव दो शून्य शून्य किलोग्राम और गेहूं है चार दशमलव छः शून्य शून्य किलोग्राम एवं परिवर्तन लागत की धनराशि छः सौ पचासी रुपये प्रति छात्र की दर से उपलब्ध कराए जाने का निर्णय लिया गया है। तो दोस्तों आप स्पष्ट हो पा रहे होंगे कि इतनी सारी बातों का सार यही है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर 1 सितंबर 2020 से 9 फरवरी 2021 तक कुल विद्यालय के जो दिवस हो रहे हैं वो 124 हो रहे हैं और जो आपको खाद्यान्न उपलब्ध कराना है एक बच्चे के लिए वो 18 किलो 600 ग्राम होगा, जिसमें चावल 12 किलो 400 ग्राम और गेहूं 6 किलो 200 ग्राम होगा। इसी तरह से जो परिवर्तन लागत है वो नौ सौ तेईस रुपये एक बच्चे के लिए आ रहा है, ये उच्च प्राथमिक स्तर के लिए है। अब देख लेते हैं दोस्तों प्राथमिक स्तर के लिए।
प्राथमिक स्तर पर दोस्तों आपको बता दें 1 सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2021 तक कुल 138 विद्यालय दिवस हो रहे हैं और इन 138 विद्यालय दिवस में आपको जो टोटल खाद्यान्न उपलब्ध कराना है एक बच्चे को वो 13 किलो 800 ग्राम है, जिसमें चावल आपका 9 किलो 200 ग्राम होगा और गेहूं 4 किलो 600 ग्राम होगा। और जो इनके परिवर्तन लागत है दोस्तों वो एक छात्र पे छः सौ पचासी रुपये आती है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि इसका फिगर क्या है। अब नेक्स्ट जो नीचे दिया गया है दोस्तों, जो इसके पूर्व में शासनादेश जारी किया गया है उसका जिक्र किया गया है। खाद्य सुरक्षा भत्ता का वितरण शासनादेश संख्या इतना इतना इतना, नीचे की तरफ आप आएंगे तो सिर्फ वही जिक्र किया गया है जो इसके पूर्व में शासनादेश 7 अक्टूबर को भी जो जारी हुई थी उसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे दिया गया है उपरोक्त अनुसार खाद्यान्न एवं परिवर्तन लागत की धनराशि छात्रों उनके अभिभावकों को उपलब्ध कराने के संबंध में समस्त कार्यवाही पूर्ण की जाएगी, जिसका सतत अनुसरण जिलाधिकारी एवं मुख्य विकास अधिकारी एवं जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा किया जाएगा। अतएव कृपया उपरोक्तानुसार समस्त कार्यवाही प्राथमिकता के आधार पर समय से सुनिश्चित की जाए। तो दोस्तों ये है अपडेट और जो खाद्यान्न वितरण करना है वो उम्मीद करते हैं कि जो बताई गई है जानकारी उसके द्वारा आप पूरी तरह से स्पष्ट हो पाए होंगे। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।